अगर आप इसी तरह से टेक वीडियो और डेली टेक न्यूज़ चाहते हैं और किसी भी गवर्नमेंट जॉब या ओ लेवल की तैयारी करना चाहते हैं तो प्लीज़ चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें इस रेड बटन को दबा के, और साथ ही इसके बगल में आप देख रहे होंगे बेल आइकन दिख रहा होगा, इसको जरूर आप क्लिक किया करें। तो उससे क्या होगा, आपको जो भी लेटेस्ट वीडियो अपलोड होगी हमारे चैनल पे आपके पास मैसेज के द्वारा आ जाएगी, जिससे आप उसको आसानी से देख सकते हैं। और इससे आपको एकदम फ्री है, आपको सब्सक्राइब करने से कोई पैसा नहीं कटता है, एकदम फ्री ऑफ कॉस्ट है। तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर दबाएं।
Welcome TechVideo Guru, मैं आपका विकास, आप अपने चैनल में फिर स्वागत करता हूं। तो जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख रहे होंगे NIELIT OABC level January 2019 registration process apply online. तो आज आपको इस वीडियो में बताएंगे कि अगर आप ओ लेवल के लिए अप्लाई करना चाहते हैं या फिर ए लेवल, बी लेवल या सी लेवल NIELIT DOEACC से ऑल इंडिया बेस पे जो आपका एग्जाम होता है कंप्यूटर का, तो अगर आप इसमें हिस्सा लेना चाहते हैं या एग्जाम में अप्लाई होना चाहते हैं 2019 जनवरी में, क्योंकि 18 के तो एग्जाम आपके जुलाई के ख़त्म हो चुके हैं कल की डेट में, तो अब उसकी जो लास्ट डेट है और क्या प्रोसेस है उसका सारा आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो पूरी वीडियो देखिएगा और स्टेप बाय स्टेप देखिएगा और समझने की कोशिश कीजिएगा। अगर जब समझ में ना आए तब आप कमेंट में पूछ सकते हैं। और ये वीडियो हर बार बनाना ज़रूरी होता है क्योंकि हर बार कुछ ना कुछ चेंजमेंट होते रहते हैं, तो आपको पूरी चीज़ें समझाने की कोशिश करेंगे डिटेल में। तो कहीं आपको दिक्कत हो तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं कि किस प्रकार से फॉर्म आपको अप्लाई करना है। काफ़ी लोगों ने अप्लाई कर भी दिया होगा, तो अगर कोई डाउट हो रहा हो तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं किस प्रकार से आपको NIELIT का DOEACC से OABC level का course as a direct student apply करना है, तो आप किस प्रकार से अप्लाई कर सकते हैं, क्या क्या डॉक्यूमेंट रिक्वायरमेंट है, क्या पूरा प्रोसेस है, आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो वो लोग भी अप्लाई कर सकते हैं जो लोग इंस्टीट्यूट से करना चाहते हैं, लेकिन वो उनका जो प्रोसेस होगा वो आपका इंस्टीट्यूट के थ्रू होगा और उसकी जो फीस लगेगी वो अलग लगेगी। यहाँ पे हम आपको बताएंगे ऐसे डायरेक्ट अगर अप्लाई करना चाहते हैं, आपके पास क्वालिफिकेशन है और आप डायरेक्ट अप्लाई करना चाहते हैं, घर बैठ के इसकी तैयारी करना चाहते हैं, हमारे चैनल के माध्यम से तैयारी करना चाहते हैं, तो किस प्रकार से आप OABC level की तैयारी कर सकते हैं। तो चलिए देख लेते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है। सबसे पहले आपको कुछ नहीं करना है, आपको NIELIT की वेबसाइट पर जाना है और सबसे पहले आपको फॉर्म अप्लाई करना है सिंपल सा, और उसकी पेमेंट करनी है। तो फॉर्म के लिए आपको जाना पड़ेगा गूगल पे। गूगल पे जाकर टाइप करना है आपको student.nilt.in, इस वेबसाइट पे आपको जाना है और कहीं नहीं जाना है। यहाँ पे आपको सबसे पहले आपको दिखा देते हैं कि जो लास्ट डेट का प्रोसेस चल रहा है वो क्या है। तो यहाँ पे आप देख सकते हैं जनवरी 2019 का दिखा रहा है IT A level, January 2019 IT O level. तो last date of submission of online registration application for direct student 31 जुलाई आपकी लास्ट डेट है रजिस्ट्रेशन करने की। तो 31 जुलाई से पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है जनवरी 2019 के लिए ऐसे डायरेक्ट स्टूडेंट। और उसके नीचे आपको मिल जाएगा submission of online registration for institute candidate 31 July 2018।
तो 31 जुलाई तक ऐसे डायरेक्ट स्टूडेंट और ऐसे इंस्टीट्यूट कैंडिडेट के तौर पे आप अप्लाई कर सकते हैं। अंतर इतना है, कैंडिडेट डायरेक्ट में आपको सेल्फ स्टडी करनी पड़ेगी, आपके पास कोई बुक नहीं होगी, आपके पास कोई कोचिंग नहीं होगी, आपको फॉर्म अप्लाई करना पड़ेगा, पेमेंट करनी पड़ेगी, सब कुछ आपको अपने आप करना पड़ेगा। अगर आप इंस्टीट्यूट थ्रू करते हैं तो आपको डेली क्लास लेनी पड़ेगी और आपको वहाँ की जो फीस होगी 10 से 15 हज़ार वो आपको पे करनी पड़ेगी और आपको सारा मटेरियल वहाँ मिलेगा और आपको लॉगिन आईडी पासवर्ड भी नहीं मिलेगा। वही लोग आपका फॉर्म भरेंगे, वही लोग आपके पेमेंट करेंगे, सब कुछ वो लोग करेंगे। तो ये ऐसे बनता होता है ऐसे डायरेक्ट स्टूडेंट में और ऐसे कैंडिडेट स्टूडेंट में, ऐसे इंस्टीट्यूट कैंडिडेट में। तो चलिए देख लेते हैं। डेट आपने देख ली, OABC level की लास्ट डेट 31 जुलाई है। 31 जुलाई से पहले आपको OABC level का रजिस्ट्रेशन करना है। तो किस प्रकार से करना है ये आपको दिखा देते हैं। यहाँ पे आप देख सकते हैं पूरा प्रोसेस दिया गया है। ऑनलाइन रजिस्ट्रेशन 4 सिंपल स्टेप में है। तो पहले आपको रजिस्ट्रेशन करना है, उसके बाद फिल रजिस्ट्रेशन फॉर्म है, generation of application number, pay registration fee. तो ये 4 प्रोसेस हैं आपके। और बगल में आप देख सकते हैं ऑनलाइन एग्जामिनेशन का है, तो सेम वही प्रोसेस है। तो सबसे पहले हम लोग देखते हैं किस प्रकार से फॉर्म को अप्लाई करना है और वो फॉर्म को अप्लाई करने के बाद क्या प्रोसेस होता है, क्या डॉक्यूमेंट लगते हैं, क्या डॉक्यूमेंट सेंड करने होते हैं, वो आपको इस वीडियो में बताएंगे। तो चलिए देख लेते हैं सबसे पहले। तो ये इतना आपको देखने के बाद आपको जाना है अप्लाई ऑनलाइन पे। कुछ नहीं आपको करना है, अप्लाई ऑनलाइन पे जाना है। आप अपने घर पे अप्लाई कर सकते हैं, मोबाइल से भी अप्लाई कर सकते हैं। उसके बाद यहाँ पे इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पे आपको OABC level के सारे कोर्स मिलेंगे जो आपके IT literacy के कोर्स के अंतर्गत आते हैं। तो यहाँ पे आपको जाना है O level पे मान लीजिए। तो सबसे पहले इसका डिटेल डाउनलोड वाउचर यहाँ डाउनलोड कर लें, उसके बारे में आप पढ़ सकते हैं क्या क्या कोर्स है, क्या सिलेबस है, सारी चीज़ें यहाँ पे आपको गाइडलाइंस के रूप में मिल जाएंगी, किस प्रकार से फॉर्म को अप्लाई करना है। पहले आप पढ़ के देख लें यहाँ पे, उसके बाद ही अप्लाई करें। उसके बाद यहाँ पे आपको नियम और शर्तें यहाँ पे हैं कि आपके द्वारा जो डिटेल प्रोवाइड की जा रही है वो सही है। यहाँ पे आपको क्लिक कर देना है, I agree and proceed पे क्लिक कर देना। उसके बाद आपके सामने ऑनलाइन एप्लीकेशन का फॉर्म ओपन हो जाएगा इस प्रकार से। अब यहाँ पे आपको फॉर्म अप्लाई करना है, बहुत ही केयरफुली अप्लाई करें, नहीं भी तो एक भी गलती होगी तो फिर आपको दोबारा चेंज करने का मौका नहीं मिलेगा। क्योंकि काफ़ी लोग बोलते हैं फादर नेम गलत हो गया, जेंडर गलत हो गया, किसी की मोबाइल नंबर गलत हो गया, ईमेल आईडी गलत हो गया, तो वो इसमें करेक्शन नहीं होता है। एक बार अगर आपने फॉर्म सबमिट कर दिया, पेमेंट कर दी, उसके बाद आपका इसमें करेक्शन होना बहुत मुश्किल होता है। और यही डिटेल आपकी सर्टिफिकेट तक चलती है, तो उसको ज़रूर आप लोग प्लीज़ बहुत आराम से भरें, भले आधे घंटे का समय लें, क्योंकि इसमें कोई टाइम का प्रावधान नहीं है फॉर्म में। आप जितना साइंस है उतना समय ले सकते हैं, लेकिन आधा घंटे के अंदर भर दें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। तो चलिए देख लेते हैं। तो यहाँ पे सारे कॉलम दिए गए हैं 1.1 पॉइंट के हिसाब से। तो यहाँ पे तो आपका ओ लेवल है, उसका दो ऑप्शन मिलेंगे, अप्लाइड ऐसे डायरेक्ट कैंडिडेट यानी सेल्फ स्टडी के तौर पे और थ्रू इंस्टीट्यूट के तौर पे। तो आपको सिर्फ डायरेक्ट पे जाना है। जो डायरेक्ट की आपकी फ़ीस है 2019 जनवरी की, यहाँ पे आप देख सकते हैं 500 रुपये आपको रजिस्ट्रेशन फ़ीस लगेगी। ओनली 500 रुपी फॉर 5 ईयर, 5 साल तक के लिए आपकी 500 रुपये फ़ीस लगेगी, जो कि आपकी वैलिड होगी 5 साल तक के लिए। 5 साल तक के आप एग्जाम दे सकते हैं 500 रुपये फ़ी पे करके। दोबारा आपको फ़ी पे नहीं करनी है आपको एप्लीकेशन फॉर्म के लिए। तो ये तो हो गया आपका पेमेंट का और ऐसे डायरेक्ट स्टूडेंट का। उसके बाद अपना नाम भरना है यहाँ पे, फॉर मेल मिस्टर रहेगा, फीमेल के लिए मिसेस रहेगा। यहाँ पे अप्लाई करते हैं। केयर टेकर कौन है, पेरेंट्स हैं या कोई गार्जियन है, चाचा मामा जो भी हो तो वो गार्जियन सेलेक्ट कर लें। बाकी अगर पेरेंट्स हैं तो पेरेंट्स सेलेक्ट करके mother name, father name, gender, date of birth, married, single, married, widow जो भी हो। यहाँ कैटेगरी आपकी ST general, handicap, दिव्यांग है कि नहीं, एक्स सर्विसमैन, गवर्नमेंट जॉब करते हैं या नहीं, रिलीजन्स क्या है, हिंदू, क्रिश्चियन, इस्लाम जो भी हो आपका वो अपना सेलेक्ट कर लें। मोबाइल नंबर है, ईमेल एड्रेस है यहाँ पे, ये फ़ोन नंबर ना भाई अगर हो ना भी हो तो कोई दिक्कत नहीं है। मोबाइल नंबर यहाँ फिल कर दें। मोबाइल नंबर साहब वही फिल करें जो आपका एक्टिवेट हो, जो चालू हो, इसी भी आपका OTP वगैरह सब कुछ आएगा। यहाँ पे अपना एड्रेस भर दें, district code, pin code same वही आपका एड्रेस है। हाईएस्ट क्वालिफिकेशन, इसके लिए क्या क्या रिक्वायरमेंट है ये आपको बता देते हैं। ओ लेवल के लिए अगर आप अप्लाई कर रहे हैं तो 10+2 ITI हो या 10+2 हो खाली, या NCVT COPA हो आपके पास, या ग्रेजुएशन और हायर या पॉलिटेक्निक डिप्लोमा, कोई भी अगर इनमें से क्वालिफिकेशन है आपके पास तो आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। मान लीजिए आपके पास ओनली 10+2 हो, मैथ साइंस जिससे भी हो उससे मतलब नहीं है, तो यहाँ पर 10+2 होना चाहिए। यहाँ पासिंग ईयर डाल दें, मान लीजिए 2015 में आपने पास किया। उसके बाद यहाँ पे अगर ऐसे डायरेक्ट अप्लाई करेंगे तो यहाँ पे आपको एक्सपीरियंस का कॉलम पूछा जाएगा कि if direct experience in year, यानी कि अगर आप डायरेक्ट के तौर पे अप्लाई कर रहे हैं तो आपके पास इससे पहले कोई एक्सपीरियंस है कि आपने कभी कोई कंप्यूटर कहीं पढ़ाया हो ऐसे टीचर किसी इंस्टीट्यूट में, या आपने कभी कोई और कोर्स किया हो इसके अलावा, तो आपको यहाँ पे फिलअप करना पड़ेगा। मिनिमम 1 ईयर, यानी कि आपको मिनिमम 1 साल का एक्सपीरियंस होना चाहिए तभी आप इसके लिए अप्लाई करें। मान लीजिए अगर आप बिना उसके भी अप्लाई कर देते हैं तो मान लीजिए आपके पास एक्सपीरियंस नहीं है तो आपका हो सकता है सर्टिफिकेट रोक लिया जाए या आपसे पूछा जाएगा तो कभी, तो ये सब दिक्कतें आती हैं। तो ये तभी अप्लाई करें जब आपके पास एक्सपीरियंस का कॉलम हो। तो यहाँ मिनिमम आप 1 ईयर फिल कर सकते हैं अगर आपने कहीं इंस्टीट्यूट से कोई DCA, PGDCA कोई भी कोर्स किया हो आपने ओ लेवल का, या ओ लेवल आपने इंस्टीट्यूट से किया हो कहीं से, तो आप इसके लिए यहाँ पे 1 ईयर फिल कर सकते हैं। या कहीं आपने टीचर के रूप में पढ़ाया हो कंप्यूटर के क्षेत्र में तो आप यहाँ पे फिल कर दें, नहीं है तो आप 0 फी फिल कर सकते हैं।
उसके बाद यहाँ पे आधार नंबर डाल दें। फ़ोटो अपलोड करनी है, 50 KB तक की होनी चाहिए साइज। जैसे अपलोड करेंगे यहाँ पे आपकी फ़ोटो शो हो जाएगी। सिग्नेचर यहाँ शो हो जाएगा। उसी तरह से 50 KB का होना चाहिए। फॉर्मेट यहाँ कोई भी हो यहाँ देख सकते हैं। और लेफ्ट थंब रहेगा, बाएं हाथ का अंगूठा, 50 KB का ये भी रहेगा आपका, और यहाँ पे आपका शो होगा। उसके बाद है विजिबल डिस्गस्टिंग मार्क, यानी कि कोई पहचान चिन्ह आपके बॉडी पे, शरीर पे कटा फटे का निशान हो, क्या कोई टाँके का निशान हो या कोई तिल वगैरह हो, तो वो यहाँ पे आप लिख सकते हैं, जिससे कि आपकी पहचान हो सके। डिक्लेरेशन पे क्लिक करना है, ये कैप्चा कोड यहाँ पे भर देना है। उसके बाद सबमिट पे आपको क्लिक कर देना है। सिर्फ इतना ही आपको करना है। इसको आपको जैसे ही सबमिट करेंगे तो आपको एप्लीकेशन नंबर जनरेट होगा। वो एप्लीकेशन नंबर आपका कोई काम का नहीं है, लेकिन उसको आप संभाल के रखें, उससे आपका रिजल्ट वगैरह नहीं शो होता है। आपका रिजल्ट आपका शो होगा रजिस्ट्रेशन नंबर से, जो कि आपको मिलेगा इसको पेमेंट करने के बाद। यहाँ से आप सुनिएगा ज़रूर, रजिस्ट्रेशन नंबर आपको कब मिलता है, कैसे प्राप्त होता है। उसके लिए आपको कुछ नहीं करना होता है। यहाँ जब इसको आप सबमिट कर देंगे, इसको सबमिट करने के बाद आपको एप्लीकेशन नंबर मिलेगा, जो भी उसमें लिखा हो GOC करके जो भी हो, उसको अपने पास प्रिंट आउट निकाल के संभाल के रख ले, पेमेंट कर दे 500 रुपये। उसके बाद आपको जाना है, उसके बाद आपको कम से कम एक महीने का या 45 दिन का या 50 दिन का या 60 दिन का मान लें आपको वेट करना पड़ेगा। एक महीने के अंदर आपको मिल जाता है वैसे। उसके बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिलेगा जो कि आपका 7 अक्षर का होगा। वो मिलने के बाद आपको क्या करना है वो आपको बता देते हैं। जब आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाए तो यहाँ पे आपको ऑप्शन मिलेगा न्यू यूज़र रजिस्टर्ड कैंडिडेट। जब आपको एप्लीकेशन फॉर्म सबमिट करने के बाद, पेमेंट करने के बाद, एक महीने के बाद, 2 महीने के बाद आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाए 7 अक्षर का, तो आपको न्यू यूज़र रजिस्टर्ड कैंडिडेट के ऑप्शन पर जाना है। यहाँ पर जाने के बाद आपको क्या करना है, यहाँ पे आपको करंट कोर्स सेलेक्ट करना है, आपका कौन सा कोर्स चल रहा है। और फिर यहाँ पे जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर आपके मोबाइल नंबर या ईमेल आईडी पे आया होगा, जो आपने फिलअप किया होगा एप्लीकेशन फॉर्म भरते समय, तो वो यहाँ पे भर दें आप अपना एप्लीकेशन रजिस्ट्रेशन नंबर, अपना नाम भर दें, डेट ऑफ बर्थ भर दें और कैप्चा कोड भर दें और यहाँ पे नेक्स्ट पे क्लिक कर दें। जब आप नेक्स्ट पे क्लिक कर देंगे तो आपको ऑप्शन मिलेंगे 3 वहाँ पे पासवर्ड जनरेट करने के। वहाँ से आपको पासवर्ड बनाना है अपना, कोई भी 123@ करके जो भी हो आपका नाम हो उससे रिलेटेड पासवर्ड आप बनाना है, जिससे कि आपको जब आपका एग्जाम फॉर्म अप्लाई होगा वो उसी लॉगिन से आपका अप्लाई होगा। ये जरूर ध्यान रखें। ये आपको प्रोसेस करना है। जब आपको एप्लीकेशन नंबर के बाद रजिस्ट्रेशन नंबर मिल जाएगा आपके मोबाइल नंबर पे, तब आपको ये करना है। तो आपने यहाँ पे रजिस्ट्रेशन नंबर भर के सब कर दिया, आपको यहाँ पासवर्ड जनरेट हो गया। उसके बाद आपको क्या करना है, उसके बाद जो आपके 2019 के लिए एग्जाम फॉर्म भरे जाएंगे वो आपको बाद में भरे जाते हैं, उसकी पेमेंट आपको अलग से पे करनी होती है। उसके लिए आपको ये कॉलम दिया गया बगल में लॉगिन का, तो यहाँ पे आपको लॉगिन करना होगा रजिस्ट्रेशन नंबर और आपने जो पासवर्ड जनरेट किया उससे। तो कैंडिडेट पर सिलेक्ट करना है, जो आपको रजिस्ट्रेशन नंबर मिला है मोबाइल नंबर पे वो यहाँ फिलअप करें, जो आपने पासवर्ड जनरेट किया वो यहाँ फिलअप करें, कैप्चा कोड फिलअप करें और यहाँ पे लॉगिन पे क्लिक कर दें। जब यहाँ लॉगिन पे आप क्लिक कर देंगे तो जब इसके अंदर आप जाएंगे तो यहाँ पे आपको सारे ऑप्शन मिल जाएंगे, जो आपने प्रोफाइल भरी होगी वो सारी डिटेल मिल जाएगी, आपकी फ़ोटो मिल जाएगी, आपका साइन सिग्नेचर सब कुछ उसी के अंदर मिल जाएगा लॉगिन के अंदर। और वहीं आपको ऑप्शन मिल जाएगा मॉड्यूल सर्टिफिकेट का, अगर आप मॉड्यूल सर्टिफिकेट चाहते हैं। और वहीं आपको ऑप्शन मिल जाएगा कि आपका एग्जाम कितने बचे हैं, कितने आपने पास किए हैं, और आपको रैंक सीट भी मिल जाएगी, वहाँ पे रिजल्ट सीट मिल जाएगी, और वहीं पे आपको मिल जाएगा एग्जामिनेशन फॉर्म का, किस प्रकार से आपको एग्जामिनेशन फॉर्म अप्लाई करना है। तो एग्जामिनेशन फॉर्म आपके कब अप्लाई होते हैं? एग्जाम के 2 महीना पहले, यानी कि आपका जनवरी में एग्जाम होगा तो अक्टूबर और नवंबर से आपके एग्जामिनेशन फॉर्म अप्लाई किए जाएंगे जनवरी 2019 के लिए। तो वो वीडियो आपको बाद में बता दी जाएगी जब आपका समय आएगा, किस प्रकार से आपको एग्जाम फॉर्म अप्लाई करना है, आपको डेट बता दी जाएगी, तब आप उसके लिए अप्लाई कर सकते हैं। तो ये था आपका प्रोसेस रजिस्ट्रेशन का, किस प्रकार से अप्लाई करना है। और इसको आपको भेजना नहीं है, इसको प्रिंट आउट निकाल के अपने पास रख लें। और डॉक्यूमेंट क्या क्या आपको भेजने पड़ेंगे बाद में जब आपका ये सारा प्रोसेस हो जाए, तो हाई स्कूल इंटर की मार्कशीट भेज दें, एक आईडी कार्ड और आपके पास जो एक्सपीरियंस हो उसकी फ़ोटो कॉपी लगा के और आप इसको भेज सकते हैं, क्योंकि आपकी प्रोफाइल लॉक का ऑप्शन मांगेगा 2 महीने के बाद। जब आप लॉगिन करेंगे तो यहाँ पे आपको प्रोफाइल लॉक का ऑप्शन पूछेगा, तो वो आपको डॉक्यूमेंट साधारण डाक से, सिंपल पोस्ट से या स्पीड पोस्ट से आप भेज सकते हैं, जिससे कि आपकी प्रोफाइल लॉक हो सके और आपका वेरिफिकेशन किया जा सके। बस इतनी चीज़ें आपको भेजनी है। ये आपको कभी भेज सकते हैं, एग्जाम होने से पहले 5 साल के अंदर आपको उसको भेज देना है। जब तक आपका सर्टिफिकेट नहीं प्राप्त होता उससे पहले आप कभी भी इसको भेज सकते हैं। तो इतना प्रोसेस आपको करना है एग्जाम फॉर्म अप्लाई करने के लिए। अब भी कोई डाउट हो तो कमेंट में आप पूछ सकते हैं किस प्रकार से एग्जाम फॉर्म में अप्लाई करना है। और इसके बाद आपको बता देते हैं कि इसमें आपका O level B, A level, B level सब में आपका प्रैक्टिकल है। डायरेक्ट स्टूडेंट के लिए प्रैक्टिकल आपका इंस्टीट्यूट में होगा, उसका एडमिट कार्ड वगैरह अलग आएगा, उसकी फ़ीस अलग पे करनी पड़ेगी। और प्रोजेक्ट आपका कंपलसरी है, प्रोजेक्ट आपको सबमिट करना है NILT को, और उसकी वीडियो अलग से पड़ी हुई है, आप चैनल पर देख सकते हैं डिटेल में। तो ये था आपका प्रोसेस 2019 जनवरी का, किस प्रकार से आपको अप्लाई करना है। कोई भी डाउट हो तो कमेंट में आप जरूर पूछें। और अगर आप अभी तक नए हैं तो चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो प्लीज़ चैनल जरूर सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें, जिससे कि आपको नोटिफिकेशन लगातार मिलती रहे। तो thank you for watching.